हेलो एवरीवन, मैं Nitesh Pandey, dream doctor MBBS counsellor. इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं mcc round 3 के बारे में, क्योंकि mcc round 3 में कुछ रूल्स हैं, कुछ नियम हैं जिसको आपको फॉलो करना है। अगर आप उसको फॉलो नहीं करते हैं तो यहाँ पर आप जो है एमसीसी के राउंड 3 में पार्टिसिपेंट नहीं कर पाएंगे। और जो आप कॉलेज डिजर्विंग, डिज़र्व करते हैं, जो भी कॉलेज आप डिज़र्व करते हैं वो कॉलेज आप जो है वहाँ पर आपको नहीं मिल पाएगा अगर आप इन रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं। क्योंकि इस, इससे पहले एक लास्ट वीडियो भी मैंने अपडेट की थी mcc round 3 की, अगर आपने देखा होगा तो उसमें मैंने आपको बताया है कि एमसीसी का जो राउंड 3 है उसमें बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूज़न था कि फर्स्ट राउंड में जिन्होंने अपग्रेड किया था या सेकंड राउंड में अपग्रेड नहीं कर पाए थे, क्या वो बच्चे थर्ड राउंड में अपग्रेड कर सकते हैं। तो मैंने उसकी भी क्लियरेंस आपको की थी कि हाँ बिल्कुल आप थर्ड राउंड में उसको अपग्रेडेंस कर सकते हैं। और अब जो है इसमें हम बात करेंगे mcc round 3 में किस तरह से हम जो है नियम को फॉलो करेंगे, उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। इसमें जैसे कि आप बात करें, यहाँ पर हम लोग स्टेट counselling में उन बच्चों के लिए बात करेंगे जिन्होंने स्टेट counselling में भी पार्टिसिपेंट कर रखा है और एमसीसी में भी पार्टिसिपेंट कर रखा है। तो उन बच्चों को क्या ध्यान रखना है, ध्यान ये रखना है कि जिन बच्चों ने थर्ड राउंड में एमसीसी के कॉलेज मिल गया है और उन्हें कॉलेज मिल गया है और स्टेट राउंड में भी कॉलेज मिल गया है और उन्होंने अगर वहाँ पर एडमिशन के प्रोसेस कर दिए हैं, ध्यान रखिएगा एडमिशन के प्रोसेस की बात मैं कर रहा हूँ, यहाँ पर रिपोर्टिंग की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। अगर एडमिशन का प्रोसेस अगर उन्होंने कर दिया है तो और उस बीच में अब वो सोचे कि यहाँ पे मुझे अपग्रेड करना है तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि यहाँ पे अगर एडमिशन का प्रोसेस आपने स्टेट में प्रोसेस कर दिया है या आपने एमसीसी में आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है उसमें आपने एडमिशन का प्रोसेस कर दिया है तो उसको आप नहीं छोड़ सकते हैं। अगर आपने उसे छोड़ा तो उसमें उस बिहाफ पे क्या होगा कि आप आगे आगे पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे और आपको जो है इस साल आप आगे भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। और दूसरी चीज़, मान लीजिए अगर आपको आ, सीट यहाँ पे अलॉट हुआ और आपने जो है उसे रिपोर्ट नहीं किया तो उस केस में क्या होगा आप लोग के साथ, उस केस में एमसीसी का जो रहेगा आ, उसमें आपको आ, जो आपने सिक्योरिटी अमाउंट डाल रखा है वो सिक्योरिटी अमाउंट जो है वो आपका वो आपका जब्त हो जाएगा और एमसीसी में आप आगे पार्टिसिपेंट नहीं कर पाएंगे। आप स्टेट में पार्टिसिपेंट कर सकते हैं, समझ रहे हैं। तो आप जो बच्चे, फिर से मैं एक बार दोहरा देता हूँ, जिन बच्चों ने स्टेट में पार्टिसिपेंट किया है और एमसीसी में पार्टिसिपेंट किया है, अगर उन्हें कॉलेज मिल जाता है, किसी में रिपोर्टिंग अगर उन्होंने कर ली है तो वो फिर उसे छोड़ नहीं सकते हैं। अगर वो छोड़ते हैं तो वो आपका स्टेट से भी और आपका mcc mcc all India से भी आगे पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। और अगर जिन बच्चों को एमसीसी के राउंड टू में, राउंड वन में कॉलेज अलॉटमेंट हो चुका है और वो अपग्रेडेंस करना चाहते हैं तो उन बच्चों के लिए क्या नियम है वो मैं आपको बता देता हूँ। mcc round 2 में और फर्स्ट में जिन बच्चों को कॉलेज मिल चुके हैं, जिन बच्चों को कॉलेज मिल चुके हैं और उन्हें अपग्रेड के लिए डाला हुआ है और उन्हें अपग्रेड नहीं मिल पाता है, ध्यान रखिएगा अपग्रेड नहीं मिल पाता है, तो उन्हें जो कॉलेज अलॉट हुए हैं उन कॉलेज से ही संतुष्टि करनी पड़ेगी और उसी कॉलेज में दाखिला लेना पड़ेगा। अगर वो दाखिला नहीं लेते हैं तो उस केस में उनका क्या होगा, वो सीट जो है अगर वो छोड़ते हैं तो वहाँ पे वो आगे पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और जिन बच्चों ने अपग्रेडेंस अपग्रेडेंस डाला हुआ है और उनको अपग्रेडेंस मिल जाता है तो उसमें जो कॉलेज उनको, देखिए दो फैक्टर होंगे, या तो वो सेटिस्फाइड होंगे जो अपग्रेड में जो कॉलेज डाला अगर वो मिल गया तो सेटिस्फाइड है, अगर नहीं मिल पाता तो अनसेटिस्फाइड है। तो अगर सेटिस्फाइड हैं बच्चे जिन जिनको कॉलेज मिल चुका है और वो अगर सेटिस्फाइड हैं तब तो वो कॉलेज ले लें, और अगर अनसेटिस्फाइड हैं, अगर वहाँ पे अगर वो कॉलेज छोड़ते हैं तो भी इस केस में ध्यान रखिएगा जो सिक्योरिटी अमाउंट है वो डूब जाएगा। तो कुल मिला के बात ये है कि जो बच्चे थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं अगर उन्हें कॉलेज अलॉट हो जाता है, क्योंकि देखिए इसमें क्या है, एमसीसी के थर्ड राउंड में जो भी आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो भी कॉलेज चॉइसिंग डालेंगे, ऑल India आपके लिए फ्री है वहाँ पे, और आपने चॉइसिंग डाला, क्योंकि ऑल India में अगर आपको कहीं भी भी कंफर्म कंफर्टेबल हैं, आप कहीं पे भी जा सकते हैं, साउथ की तरफ नॉर्थ की तरफ, तब तो आप आ, कहीं पे भी चॉइसिंग डाल सकते हैं। पर बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं जो साउथ की तरफ और नॉर्थ की तरफ कंफर्टेबल नहीं हो पाते हैं, उनको खासकर ध्यान रखना है कि उन्हें लिमिटेड जो है कॉलेज डालने हैं जिनसे उनको अलॉटमेंट का, मान लीजिए आपने ऑप्शन डाला और आपको वो मिल गया, भले आपको नॉर्थ और आपको साउथ की तरफ नहीं जाना और वहाँ पे आपको कॉलेज मिल गया और उस बेस में आप, आप कॉलेज रिपोर्टिंग नहीं कर रहे हैं तो भी आप एमसीसी से बाहर हो जाएंगे, है ना। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है कि आपके लिए शॉर्ट लिस्टेड है, जितने कम कॉलेजेस डालेंगे, अगर नॉर्थ और साउथ में डालें उतना बेस्ट आपके लिए रहेगा। और दूसरी चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर जिन बच्चों को थर्ड राउंड में counselling में आपको कॉलेज नहीं मिल पाता है तो वो स्ट्रे राउंड की तरफ जाएंगे। और स्ट्रे राउंड का खासम खास ध्यान रखना है कि स्ट्रे राउंड में अगर आपको कॉलेज मिल जाता है, क्योंकि स्ट्रे राउंड का जो नियम है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। स्ट्रे राउंड में अगर आपको कॉलेज मिल गया और कॉलेज मिलने के बाद आपने वहाँ पर अलॉटमेंट नहीं किया तो आपको एक साल का यहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस हो जाएगा, आप एक साल तक फिर नीट नेक्स्ट ईयर आप नीट प्रिपेयर नहीं कर पाइएगा। तो इस चीज़ का खासम खास ध्यान रखिएगा। और फिर हम लोग दूसरी अपनी वीडियो में मिलते हैं, और जब स्टे राउंड का जैसे ही कोई नियम आता है तो उसके बाद हम आपको फिर नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में अपडेट करेंगे। और तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।